Hello friends, welcome to current affair funda. तो फ्रेंड, आज हम computer Fundamental का एमसीक्यू का फर्स्ट पार्ट आपके सामने लेकर आए हैं। यहाँ पर हम आपको जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस आए हैं पीओ पे, IBPS PO में या SBI PO में या बैंक ऑफ बड़ौदा में, जितने भी क्वेश्चन Computer Fundamental से रिलेटेड क्वेश्चन आए उनको हम कवर करेंगे। तो आप प्लीज़ इनको केयरफुली देखिए और समझिए। अगर आगे बढ़ने से पहले हम आपसे यही कहना चाहेंगे कि अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है, इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए और यहाँ पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और आप हमारे वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे बेनिफिट ले सकें। तो सबसे पहले हम अपने पहले क्वेश्चन पर आते हैं। A dash is an electronic device that processes data and converts it into information. ये पूछ रहा है कि ये ऐसी कौन सी डिवाइस है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो प्रोसेस करती है डेटा को और कन्वर्ट करती है इनटू इंफॉर्मेशन में। किसमें कन्वर्ट करती है? इंफॉर्मेशन में। तो यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं computer, प्रोसेसर, केस और स्टाइल, जिसमें आपका केस और स्टाइल्स तो डेफिनेटली नहीं होगा। अब हम देखते हैं इन दो में से कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट वन होगा, computer या प्रोसेसर। बेसिकली प्रोसेसर का काम क्या होता है, उसका काम क्या होता है, जो भी डेटा दिया जाता है उसके ऊपर सिर्फ प्रोसेसिंग करने का काम किसका होता है, प्रोसेसर का। ठीक है, computer के पास ही सारे जितने भी डिवाइसेस होते हैं लाइक सीपीयू, computer किनसे मिलकर बनता है, एएलयू एंड आपकी storage devices, okay, devices and input output जितनी भी डिवाइसेस हैं, इन सब का कॉम्बिनेशन क्या होता है, computer. तो डेफिनेटली computer क्या करता है, आपका डेटा लेता है, उसके ऊपर प्रोसेसिंग करता है और उसे एक यूजफुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करता है। तो यानी कि आपका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is a processed in information by computer processor. इसमें से आपको बताना है कि कौन सी चीज, यानी नंबर या प्रोसेसर या input, data, none of this, इनमें से कौन सी ऐसी चीज है जो प्रोसेस करती है इंफॉर्मेशन बाय computer प्रोसेसर। तो आप किसके मतलब कि जो प्रोसेसर है वो किसके ऊपर प्रोसेसिंग करता है, ये क्वेश्चन बेसिकली वो पूछ रहा है। तो क्या वो नंबर पे प्रोसेसिंग करता है? नहीं। क्या वो प्रोसेसर पे प्रोसेसिंग करता है? नहीं। क्या वो जो भी इनपुट आता है उसके ऊपर करता है? डेफिनेटली नहीं। जो वो डेटा दिया जाता है, इनपुट कुछ भी हो सकता है, लेकिन जो बेसिकली डेटा दिया जाता है वो उसी के ऊपर ही क्या करता है, आपके प्रोसेसिंग करता है। बेसिकली इनपुट और डेटा आप इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन बेसिकली प्रोसेसिंग किसके ऊपर करी जाएगी, जो डेटा होगा, जो इंफॉर्मेशन हम उन्हें देंगे उसी के तो ऊपर वो प्रोसेसिंग करेगा। तो डेफिनेटली इसका आंसर यहाँ पे देखिए, हमेशा जो भी क्वेश्चन होता है उसमें दो तीन ऑप्शंस ऐसे होते हैं जो डेफिनेटली उस क्वेश्चन से बिलोंग नहीं करते। हमारे को एक या दो क्वेश्चन जो आपके ऑप्शन होते हैं उनमें कंफ्यूजन होती है, तो वहाँ पे हमें अपना दिमाग लगाना है कि कौन सा द बेस्ट वन होगा इसके अंदर। ओके, यहाँ पे आप अगर वैसे देखें, अगर यहाँ पे डेटा ना होता और सिर्फ इनपुट दिया होता तो डेफिनेटली आप इनपुट को ही सिलेक्ट करते, लेकिन यहाँ पे डेटा भी दिया हुआ है। और बेसिकली जो computer प्रोसेसिंग करता है वो किसके ऊपर करता है, डेटा के ऊपर, इसलिए हम यहाँ पे डेटा को चूज करेंगे ना कि इनपुट को। ओके, अगर यहाँ पे डेटा नहीं दिया होता तो हमारा नेक्स्ट चॉइस क्या होती, इनपुट होती, लेकिन यहाँ पे बेस्ट वन चॉइस कौन सी है, डेटा, इसलिए यहाँ पर आंसर होगा डेटा। क्या है, data is a processed in information by computer processor. Okay, next है पार्ट ऑफ सीपीयू, हमें बताना है part of CPU which coordinates all function of computer and other components. ऐसे कौन-कौन से इसमें पार्ट दिए हुए हैं सीपीयू का, कौन सा ऐसा पार्ट है जो जितने भी कंप्यूटर्स के पार्ट हैं उनसे क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है, ठीक है, जितने भी उसके कंपोनेंट है। तो क्या मदरबोर्ड करता है कोऑर्डिनेशन? नहीं। क्या कोऑर्डिनेशन बोर्ड करता है? नहीं। अगर आपने हमारा जो लेक्चर वन या टू है अगर आपने वहाँ पे देखा हो तो कंट्रोल यूनिट के बारे में हमने आपको बताया था, एएलयू भी नहीं होगा। क्यों? एएलयू का काम सिर्फली क्या होता है, अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट। ओके, इसका नाम ही यही है, तो यानी कि सिर्फ कैलकुलेशन और लॉजिकल जो कंपैरिजन करना है या कुछ एडिशन सब्ट्रैक्शन करना है वो काम एएलयू करेगा, और कोई काम वो एएलयू नहीं करता। बेसिकली कंट्रोल यूनिट ही क्या करता है, आपका सबको मैनेज करता है, चाहे वो आपकी आईओ डिवाइसेस हो, चाहे वो आपका एएलयू हो, ओके, या फिर वो आपका आईओ डिवाइसेस हो, ठीक है। ये इन सबसे कौन कम्युनिकेट करता है, सीयू। और फिर वो ऐसे, सॉरी, ये स्टोरेज, स्टोरेज आपके जो भी रैम और रोम है, इनको, इनके संग क्या करता है, ये कम्युनिकेट करता है। तो बेसिकली सीयू ही एक ऐसा आपका जो पार्ट है सीपीयू का, जो जितने भी कंपोनेंट है computer से उससे क्या करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं। तो the right answer will be option C. Next question पर आते हैं, information in computer is called, जो इंफॉर्मेशन दी होती है, information in computer is called क्या, data, number, symbol, store data और नन ऑफ दिस। देखिए नंबर बिल्कुल भी नहीं होगा, सिंबल भी नहीं होगा। अब हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं, डेटा और स्टोर डेटा, ठीक है। इंफॉर्मेशन इन computer, जो computer के अंदर इंफॉर्मेशन होती है उसे क्या कहते हैं, उसे डेटा कहते हैं या स्टोर डेटा। डेटा वो होता है जो इनपुट करा गया आपके किसमें, computer पे, ठीक है। computer में जो डेटा डाला गया दैट इज कॉल्ड डेटा। अब वो अगर डेटा स्टोर होता है, that is called store data. ठीक है, तो अगर ये स्टोर डेटा वाला ऑप्शन नहीं होता तो आप डेटा को ही सिलेक्ट करते, लेकिन यहाँ पर स्टोर डेटा, ऊपर से वो क्वेश्चन क्या है, इंफॉर्मेशन इन computer, जो computer के अंदर इंफॉर्मेशन होती है उसे क्या कहते हैं। तो डेफिनेटली जो भी हम डेटा डालते हैं वो हमारे स्टोरेज में जाके स्टोर हो जाती है, तो store data is will be the right answer. Okay, not a data. Data तो हम देते हैं उनको, लेकिन क्या होता है जो उसको स्टोर करता है और फिर हम वही इंफॉर्मेशन को यूज करता है computer फॉर फर्दर प्रोसेसिंग के लिए, that is called store data. ठीक है, तो हमारा जो स्टोर डेटा वाला ऑप्शन होगा वही यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, सीपीयू स्टैंड फॉर, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। आंख मीच के आप इसको जवाब दे सकते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये आपकी फुल फॉर्म होती है सीपीयू की, तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, basic operation done by computer. Computer के द्वारा कौन-कौन से बेसिक ऑपरेशन किए जाते हैं? अरिथमेटिक ऑपरेशन कर सकता है, डेफिनेटली कर सकता है। लॉजिकल ऑपरेशन डेफिनेटली कर सकता है। डेटा को स्टोर करना है ये भी कर सकता है। तो यानी कि ये तीनों काम जब वो कर सकता है तो आंसर क्या होगा, all. Okay, all of these, जो ऊपर की जितने भी ऑप्शंस दिए सारे करेक्ट है। वो स्टोरिंग भी कर सकता है, logical and arithmetic operation ALU के थ्रू कर सकता है। तो ये सारे काम बेसिक ऑपरेशन में आते हैं computer के, और computer ये सारे काम कर सकते हैं, इसलिए इसका आंसर होगा all. D option will be the correct answer. Next question, which part of the computer is used for calculating and computing? Computer का कौन सा पार्ट यूज होता है कैलकुलेशन और कंपेयर करने के लिए? ये तो आपके लिए सबसे इजी है, एएलयू। एएलयू का मतलब क्या होता है? अरिथमेटिक, अरिथमेटिक। लॉजिकल का मतलब क्या होता है? लॉजिकल, और यू का मतलब क्या होता है? यूनिट। ओके, तो अरिथमेटिक भी काम कर सकता है एएलयू, और लॉजिकल यानी कि कंपैरिजन जो काम होते हैं ये लॉजिकल में जाते हैं, कोई ग्रेटर देन है या आपके स्मॉलर देन है, ये सारी लॉजिकल ऑपरेशन होते हैं। ये कौन परफॉर्म करता है? आपका एएलयू। तो the answer, right answer will be the ALU. आप आंख बंद करके इसका आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट है, which unit controls the movement of signal between CPU and IO? CPU ऐसी कौन सी यूनिट है computer की जो कंट्रोल करती है movement of signals between CPU? ये आपका सीपीयू है, ओके, और ये कौन है आपका इनपुट आउटपुट। आईओ का मतलब क्या होता है? इनपुट आउटपुट डिवाइसेस है। कब इनपुट लेना है, कब आउटपुट देना है, कब प्रोसेसिंग करनी है, ओके, इन सबको कौन कंट्रोल करता है? अगर आपको याद हो, अभी हमने एक डायग्राम बनाया था सीयू का, ओके, सीयू का काम क्या है? स्टोरिंग को भी कंपेयर वो करना, कंट्रोल करना, आईओ को भी कंट्रोल करना, और आपके एएलयू, ओके।
एएलयू को भी क्या है, कंट्रोल करना। तो यहाँ पे the answer will be the control unit. Control unit ही सबको ये बताता है कि कब प्रोसेसिंग करनी है सीपीयू ने, कब इनपुट लेना है इनपुट डिवाइस ने, कब आउटपुट देना है आउटपुट डिवाइस को, ये सब कौन डिसाइड करता है आपका सीयू। ओके, नेक्स्ट है the three main parts of processor are. Processor के तीन मेन पार्ट क्या होते हैं? प्रोसेसर का काम क्या होता है? कैलकुलेशन करना, ठीक है, और उसी में ये कैलकुलेशन कौन करता है? आपका एएलयू। और अब अगर आपको मालूम हो सीपीयू किससे बनता है, सीयू एंड एएलयू का कॉम्बिनेशन क्या कहलाता है? सीपीयू। तो डेफिनेटली जो प्रोसेसर के मेन पार्ट होंगे उसमें दो, ये दो पार्ट जरूर होंगे, कंट्रोल यूनिट और एएलयू। कंट्रोल यूनिट किस किस में? इसमें है पहले ऑप्शन में, एएलयू कंट्रोल यूनिट दूसरे ऑप्शन में भी है, तीसरे और बाकी के ऑप्शन में ये है ही नहीं, तो इसको आप वैसे ही डिस्कार्ड करेंगे। अब आ जाते हैं इसमें नेक्स्ट ऑप्शन में, रजिस्टर और रैम। ठीक है, अगर आपने हमारे सारे लेक्चर्स computer Fundamental के थॉरोली सुने हैं, पढ़े हैं, तो आपको हम बता चुके हैं ऑलरेडी कि जो स्टोरेज है, ठीक है, वो सबसे बड़ी स्टोरेज कौन सी होती है? सेकेंडरी, ठीक है, जिसमें आपके क्या आती है, डिस्क, मैग्नेटिक टेप, ठीक है, ये सबसे बड़ी होती है। फिर उससे छोटी क्या होती है आपकी? प्राइमरी, जिसमें क्या आती है आपकी रैम। फिर उससे भी छोटी क्या होती है आपके कैशे, ओके, और उससे भी छोटे क्या होते हैं? रजिस्टर। रजिस्टर बहुत ही गिने चुने होते हैं और हमने आपको अपने जो जहाँ पे हमने मेमोरी का पार्ट का पहला पार्ट शुरू करा था लेक्चर में, वहाँ पे हमने आपको बताया था कि जो भी डेटा उसे चाहिए होता है सीपीयू को या एएलयू को हमारे बेसिकली कैलकुलेशन के लिए, वो डेटा किसमें स्टोर होता है? रजिस्टर में, और वो वहीं से लेता है। कारण कि वो कम है और वहाँ से डेटा निकालना, number of registers are very less in computer, और वहाँ से डेटा निकालना उनके लिए बहुत इजी होता है, जल्दी से निकालते हैं, जल्दी से कैलकुलेशन करते हैं। अगर वही डेटा सेकेंडरी में से निकालना हो तो क्योंकि वो स्पेस बहुत ज़्यादा है, वहाँ से डेटा निकालना बहुत ही आपका क्या कह सकते हैं मुश्किल हो जाएगा, उसको टाइम लगेगा। तो वो टाइम को कम करने के लिए जितना भी डेटा उसे चाहिए होता है प्रोसेसिंग के लिए, वो कहाँ पर स्टोर होता है? रजिस्टर में। तो बेसिकली जो तीन, तीन मेन पार्ट होंगे प्रोसेसर के, वो सीयू और एएलयू तो होंगे ही, दूसरा आपका क्या होगा? रजिस्टर। रैम नहीं होगा क्योंकि ये तो प्राइमरी का पार्ट है, ओके। और रैम अगर आप कंपेयर करें रजिस्टर से तो उसका स्पेस ज़्यादा है, ठीक है। तो प्रोसेसिंग के लिए बेसिकली क्या क्या ज़रूरत है? सीयू की, एएलयू की एंड रजिस्टर की। तो the right answer would be A. Okay, next question पे आता है, what is the function of central processing unit of a computer? Computer में जो सीपीयू है, सीपीयू जिसे कहते हैं सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसका फंक्शन क्या है? बेसिकली क्रिएट करना इनवॉइसेस नहीं, परफॉर्म करना है calculations and processing, yes, calculation और जितना भी डेटा है उसके ऊपर प्रोसेस करना, उनको ऊपर कैलकुलेशन करना, यही काम क्या है, यही बेसिक काम होता है सीपीयू का। तो the right answer would be the option B. Okay, next हम इलेवेंथ क्वेश्चन पर आते हैं। A device which is able to store data, एक computer क्या है, ये पूछ रहा है computer क्या है, वो डिवाइस जो स्टोर करती है डेटा को, जो एनालाइज करती है डेटा को। A device which is able to maintain full security, एक ऐसी डिवाइस जो पूरी सिक्योरिटी प्रोवाइड कराती है, यानी कि किसको आ, वो डेटा देखना चाहिए, किसको एक्सेस हम देते हैं पासवर्ड के थ्रू। ओके, तो ये फुल सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है computer. और some time attacked by virus, और कई बार वायरस आ जाता है तो वो उससे इन्फेक्टेड भी हो जाता है। तो क्या computer एक ऐसी चीज़ है? डेफिनेटली computer स्टोर भी कर सकता है डेटा को, उसके ऊपर एनालाइज अपने सीपीयू के थ्रू कर सकता है, उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकता है कि कौन किसको कितना एक्सेस मिले डेटा देखने का और उसके ऊपर मॉडिफाई करने का। और कई बार अगर गलती से आप कुछ गलती यूज़ कर जाता है तो वायरस आ सकता है आपके computer में और वो अफेक्टेड हो सकता है। तो इसमें ये चारों के चारों ऑप्शन क्या है, करेक्ट है। तो answer would be D. Okay, next है the basic computer processing cycle consist of. जो computer की बेसिक प्रोसेसिंग साइकिल है वो क्या कंसिस्ट करती है? इनपुट लेना, प्रोसेसिंग करना और आउटपुट। डेफिनेटली ये तो हमारा पहले ही लेक्चर में हमने बता रखा है कि डेटा इनपुट होता है, फिर उसके ऊपर क्या होती है, सॉरी इनपुट होता है, प्रोसेसिंग होती है, और जब वो प्रोसेसिंग हो जाती है तो वो उसे किसमें एक यूजफुल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करके उसे किसमें कन्वर्ट करता है, आउटपुट में। ठीक है, तो आंसर इनपुट करना, प्रोसेस करना और उसके बाद उसके ऊपर उसको आउटपुट देना, ये ही इसका बेसिक ऑपरेशन होता है प्रोसेसिंग का। ठीक है, नेक्स्ट है what is output. Output basically क्या होता है? वो आउटपुट जो यूजर द्वारा लिया जाता है to processor, which is taken by user to processor, नहीं, which is get to processor by user, नहीं, which is get to user from processor. यहाँ पे आंसर होगा सी, वो डेटा जो कि get to user from processor, get करता है यूजर कहाँ से, फ्रॉम प्रोसेसर। ठीक है, तो answer would be C. Next है question, the basic goal of computer process is to convert data into. Basic goal, basic जो उसका उद्देश्य है computer का वो क्या है? Process is to convert, processing करना और कन्वर्ट करना डेटा इनटू किसमें? फाइल्स में नहीं, टेबल्स में नहीं, ग्राफ्स में नहीं, एक यूजफुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करना, that is the right answer. तो option C would be the right answer. Next question आते हैं, the information you put into the computer is called. जो इंफॉर्मेशन आप पुट करते हैं computer में वो क्या होती है? कोई फैक्ट होती है? नहीं। कोई फाइल होती है? नहीं। कोई डायरेक्टरी होती है? नहीं। आप क्या डालते हैं? डेटा। ओके, जो डेटा आप डालते हैं that is called information you put into the computer is called data. तो आंसर क्या होगा? बी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, arithmetic operation. Arithmetic operation basically क्या होता है? एडिशन करना, सब्ट्रैक्शन करना, मल्टीप्लिकेशन करना, डिवाइड करना, ये बेसिक ऑपरेशन होते हैं अरिथमेटिक के। ओके, अब हम ऑप्शंस में जाते हैं। Involves matching one data item with another to determine if the first item is greater than or equal to or less than the other item. पहला ऑप्शन क्या कह रहा है कि मैच करना है एक डेटा को दूसरे डेटा से, कि देखना है कि पहला जो डेटा है वो दूसरे से बड़ा है या छोटा। नहीं, क्यों? ये एक लॉजिकल ऑपरेशन है। ओके, ये एक अरिथमेटिक ऑपरेशन नहीं है, तो पहला ऑप्शन डिस्कार्ड कर देंगे। सॉर्ट करना डेटा को, यानी कि उसको according to standard pre defined criteria in ascending और डिसेंडिंग, यानी कि उन्हें बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में सॉर्ट करना, लगाना, क्या ये होता है अरिथमेटिक? नहीं, ये भी एक लॉजिकल ऑपरेशन है, क्योंकि इसमें देखा जाएगा कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा, तो ये भी नहीं होगा। Use conditions with operator such as and और not. And और not is a binary operation. Okay, यहाँ पे हम ये बाइनरी ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, तो ये भी अरिथमेटिक ऑपरेशन नहीं होगा। Include addition, subtraction, multiplication and division, definitely ये होगा आपका राइट आंसर कि क्या करता है वो, एडिशन करता है, सब्ट्रैक्शन करता है, मल्टीप्लिकेशन करता है और क्या करता है, डिवाइड। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, प्रोसेसिंग इन्वॉल्व्स। प्रोसेसिंग क्या इन्वॉल्व होती है प्रोसेसिंग के अंदर? Input data into a computer system, सिर्फ इनपुट करना डेटा को, ये प्रोसेसिंग होता है? नहीं।
Transferring input into output, input को आउटपुट में ट्रांसफर करना, दैट इज कॉल्ड प्रोसेसिंग। ये एक ऑप्शन हो सकता है, इसे हम छोड़ते हैं कि हम नॉर्मली सीपीयू क्या करता है, इनपुट लेता है, उसके ऊपर प्रोसेसिंग करता है और उसे आउटपुट में कन्वर्ट करता है, ठीक है। नेक्स्ट है displaying output is a useful manner, output को यूजफुल मैनर में शो करना नहीं। प्रोसेसिंग का काम बेसिकली क्या है, इनपुट लेके उसके ऊपर प्रोसेसिंग करना है, ठीक है, या रेलिवेंट आंसर प्रोवाइड करना नहीं। ओके, तो इसका आंसर क्या होगा, ट्रांसफरिंग इनपुट इनटू आउटपुट। जो भी इनपुट लिया है उसको किसमें ट्रांसफर करना है, आउटपुट में, और ट्रांसफर कैसे होगा, उसके ऊपर प्रोसेसिंग करके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है input output and processing devices group together represent. अगर आप इनपुट आउटपुट और प्रोसेसिंग डिवाइस इन सबको इकट्ठा करते हैं तो ये किसमें कन्वर्ट कहलाएँगी? डेफिनेटली मोबाइल डिवाइस बिल्कुल भी नहीं, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग साइकिल बिल्कुल भी नहीं, सर्किट बोर्ड नहीं। तो आंसर क्या होगा, एक computer सिस्टम में ही क्या होता है, इनपुट आउटपुट और क्या प्रोसेसिंग डिवाइस, यानी कि सीपीयू। सीपीयू के पार्ट क्या है, सीयू एंड एएलयू। तो इन सब का combination ALU, CU, input output devices, ठीक है, इन सब का कॉम्बिनेशन क्या है, एक आपका computer सिस्टम है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, the name of the location. किसी भी लोकेशन का name of a particular piece of data is its address, memory name, storage seats, data location, none of this. हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि जैसे कोई भी आपकी मेमोरी ले सकते हैं, हम रैम ले सकते हैं, रोम ले सकते हैं, जितनी भी मेमोरी है वो क्या होता है आपके एक स्लॉट्स में डिवाइड होती है। ओके, और उनका क्या होता है, एक एड्रेस होता है। जैसे इसका एड्रेस होगा zero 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 one, इसका एड्रेस होगा ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, इसका एड्रेस होगा ज़ीरो ज़ीरो वन वन, इस तरीके से इन सबका क्या है, एड्रेस होगा। और यहाँ पे जो भी डेटा आपका डला हुआ है वो इसके अंदर क्या होगा, स्टोर होता चला जाएगा। तो अगर मुझे डेटा निकालना है लोकेशन नंबर थ्री का, तो मैं कहूँगी ज़ीरो ज़ीरो वन वन से डेटा निकाल के लाइए, ठीक है, दैट इज कॉल्ड एड्रेस। तो ये हम ऑलरेडी इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में पढ़ चुके हैं अपने लेक्चर में, मेमोरी के लेक्चर में, जो बिल्कुल फर्स्ट लेक्चर था मेमोरी का, आप वहाँ पे जाके इसको और डिटेल में देख सकते हैं। तो एड्रेस यहाँ पे राइट आंसर होगा कि द नेम ऑफ लोकेशन, किसी भी location of a particular piece of data, किसी भी पर्टिकुलर डेटा का जो लोकेशन होता है उस डेटा को, उस डेटा की लोकेशन को हम क्या बोलते हैं, एड्रेस। ओके, ये प्री डिफाइंड आपकी जैसे कह सकते हैं डेफिनेशन है, तो इसे हम चेंज ही नहीं कर सकते, तो एड्रेस ही कहलाएगा। यहाँ पे जो आंसर होगा वो क्या कहलाएगा आपका, एड्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is the part of the computer. Dash क्या एक ऐसी डिवाइस जो part of computer that does the arithmetical calculation. ये तो पढ़ते के साथ ही आप समझ जाएँगे कि कौन सी डिवाइस अरिथमेटिकल कैलकुलेशन करती है, ALU। तो आप आंख बंद करके इसके ऊपर आंसर लगा सकते हैं, टिक कर सकते हैं। नेक्स्ट है अ सीपीयू कंटेन, सीपीयू क्या कंटेन करता है? A card reader and a printing device. CPU basically क्या होता है? सीयू एंड एएलयू का कॉम्बिनेशन। ये हम आपको बार-बार बता रहे हैं, अगर आप हमारे लेक्चर से गो थ्रू हुए हैं तो वहाँ पे भी आपको पता चल जाएगा कि सीपीयू क्या होता है, सीयू एंड एएलयू का कॉम्बिनेशन होता है। कार्ड रीडर एक क्या है? इनपुट डिवाइस है, सॉरी इनपुट डिवाइस है, और प्रिंटिंग डिवाइस क्या है आपकी? आउटपुट डिवाइस है। तो ये भी नहीं होगा, ठीक है, ये आंसर गलत है। And analytics engine and a control unit, control unit तो आ गया लेकिन एनालिटिकल इंजन तो नहीं इसका पार्ट हो सकता। नेक्स्ट है option a control unit, CU आ गया यहाँ पे, and an arithmetic logical unit, तो आपका ऑप्शन सी आ गया है, बिल्कुल परफेक्ट आंसर। तो आप इसके ऊपर क्या करेंगे, राइट का ऑप्शन क्लिक करेंगे। The benefit of using computer is that, computer को बेनिफिट क्या है? अगर हम computer यूज करते हैं तो सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है? Computer are very fast. Computer क्या है हमारा? एक बहुत फास्ट डिवाइस है और can store huge amount of, यहाँ पे ऑफ कर लीजिए, ऑफ डेटा, कि वो एक बहुत बड़ा अमाउंट में डेटा ले सकता है। ये तो बिल्कुल करेक्ट वंस है। अब नेक्स्ट ऑप्शन पे जाते हैं, computer provides accurate output even when input is incorrect. अगर आप इनकरेक्ट डेटा डालेंगे, इनपुट देंगे, तो ये पॉसिबल ही नहीं कि वो आपको एक एक्यूरेट आउटपुट प्रोवाइड कर सका सके, ठीक है। तो ये इम्पॉसिबल है। ये इसका ऑप्शन का कहने का मतलब क्या है कि हमेशा ही एक्यूरेट, बिल्कुल सही आप, आपको आउटपुट देगा, चाहे आप गलत इनपुट डालें। ये लेकिन ऑप्शन गलत है, क्योंकि अगर हम गलत इंफॉर्मेशन देंगे तो वो गलत ही इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग करेगा और गलत ही आउटपुट जनरेट होगा। तो ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है। Computer are design to be inflexible, computer तो बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है, तो ये इसलिए आपका ये ऑप्शन भी क्या है, ये भी गलत है। ऑल ऑफ दिस तो डेफिनेटली नहीं, क्योंकि इसमें तो दो ऑप्शन हमने डिस्कार्ड कर दिए हैं, तो ऑल ऑफ दिस वाला ऑप्शन भी हमारा नहीं होगा। तो सबसे पहला जो आंसर था हमारा, computer are very fast and can store huge amount of data would be the right answer. Okay, next question, computation and logical operations are, computation और लॉजिकल जो ऑपरेशन हो वो कहाँ पे परफॉर्म होते हैं? रैम में नहीं, एएलयू में डेफिनेटली हम ऑलरेडी बता चुके हैं एएलयू में क्या होता है, जितना भी अरिथमेटिक और logical, arithmetic and logical operation होता है वो कहाँ पे परफॉर्म होता है आपका एएलयू में। तो अभी यहाँ पे क्वेश्चन आया कि कंप्यूटेशन एंड लॉजिकल, कंप्यूटेशन क्या है, अरिथमेटिकल का, काम है, और लॉजिकल ऑपरेशन कहाँ परफॉर्म किए जाते हैं, एएलयू में। Next question, the function of CPU is, function क्या है सीपीयू का, to provide external storage of text, कि सिर्फ external storage of text provide करना? नहीं। To communicate with the operator, क्या सीपीयू का काम केवल ये है कि वो कम्युनिकेट करे ऑपरेटर के संग? नहीं। इसका नेक्स्ट आंसर हो सकता है टू रीड, रीड करना, इंटरप्रेट यानी उसको समझना कि क्या डाला है यूजर ने डेटा, उसके ऊपर प्रोसेस करना द इंफॉर्मेशन एंड इंस्ट्रक्शन, जो भी इंफॉर्मेशन और इंस्ट्रक्शन दी जा रही है उसको रीड करना, उसको इंटरप्रेटेड करना और उसको ऊपर प्रोसेसिंग करना, ये फंक्शन होता है बेसिकली सीपीयू का। असेंबलर तो डेफिनेटली नहीं होगा और नन ऑफ दिस भी नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? Option C. Last question, example of non numeric data. Non numeric data क्या होते हैं? न्यूमेरिक डेटा हम सबसे पहले इस पे कर, करते हैं। न्यूमेरिक डेटा क्या होते हैं? जो आप ज़ीरो, वन, टू, थ्री का जो कॉम्बिनेशन होते हैं, ठीक है, इसको जितने भी नंबर्स आते हैं वो न्यूमेरिक डेटा में, ठीक है। अल्फाबेटिक, अल्फाबेटिक, अल्फाबेटिक डेटा क्या होता है? जो आपका ए बी सी और इस तरीके से जेड तक जाता है, जो वो कहलाता है अल्फाबेटिक। तो ऐसा इसमें से कौन सा डेटा है जो नॉन न्यूमेरिक? नॉन न्यूमेरिक का मतलब क्या हुआ? जो अल्फाबेटिक दो, अल्फा न्यूमेरिक दोनों हुआ, ठीक है ना, तो वो कंप्लीटली अल्फाबेटिक कहलाएगा और ना ही वो कंप्लीटली न्यूमेरिक कहलाएगा। ऐसा डेटा कौन सा हो सकता है? एम्प्लॉय का address, examination score, bank balance, all of this. Bank balance अगर हम चेक करेंगे तो हमें पता चलेगा भाई इसमें पाँच हज़ार है, इसमें सौ रुपये डले हुए हैं, ठीक है, या इसमें पाँच सौ रुपये डले हुए हैं। अगर आप ऑब्जर्व करिए सारा डेटा क्या है? न्यूमेरिक डेटा है, तो ये नॉन न्यूमेरिक तो हो ही नहीं सकता। Examination score, examination score basically कैसा आता है आपका? फिफ्टी मार्क्स आए आपके, फोर्टी मार्क्स आए आपके, सेवेंटी फाइव मार्क्स आए, ये भी डेटा क्या है? न्यूमेरिक है, तो ये भी नहीं हो सकता। एम्प्लॉय का एड्रेस, एम्प्लॉय का एड्रेस जैसे हम कह सकते हैं कि seven one five A block street one, pin code आप कुछ भी ले सकते हैं, वन वन ज़ीरो वन, ओके। तो यहाँ पे ये न्यूमेरिक डेटा भी आ रहा है, यहाँ पे ये अल्फ़ाबेटिक डेटा भी आ रहा है, तो यानी कि ये बेसिकली एम्प्लॉय का एड्रेस नॉन न्यूमेरिक में आएगा, ओके, क्योंकि इसमें पूरा कंप्लीट डेटा आपका न्यूमेरिक में नहीं है, इसमें कुछ अल्फ़ाबेट्स भी दिए हुए हैं। तो एम्प्लॉय का जो एड्रेस होगा that is That will become in non numeric data. तो option A will be the right answer. So friends, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो please like, comment and share करना ना भूलिए और आप हमारे चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए। ये हमारा current affairs funda का पेज और ये ग्रुप है, इसे प्लीज़ ज्वाइन करना ना भूलिए। और इसी तरीके से हम आपके लिए आगे और वीडियो बनाते रहेंगे। और अगर आपके तब भी कोई कोई सजेशंस हैं computer वीडियो से रिलेटेड तो आप डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में डालिए, हम डेफिनेटली आपके जितने भी सुझाव हैं उनके ऊपर इम्प्लीमेंट करेंगे। So friends, thank you, have a nice day.